दोस्तों 18 सितंबर सन 24 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के दिन बस चुपचाप इस जगह रख दीजिएगा। ज्योतिष शास्त्र तंत्र शास्त्र के अनुसार एक रुपए का सिक्का का जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी, भगवान चंद्र देवता की कृपा से खुशियों से भर जाएगा आपका घर। आपकी हर मनोकामना होगी पूरी एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। काल सर्प दोष, मंगल दोष, शनि दोष, वास्तु दोष जैसी परेशानियों से भी मिल जाएगी आपको। इस उपाय को करने के बाद तुरंत के तुरंत मुक्ति। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, 18 सितंबर को साल का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है और यह कोई मामूली सा चंद्र ग्रहण नहीं होगा, बल्कि एक महाचंद्र ग्रहण होगा। इसीलिए इस चंद्र ग्रहण का न केवल पूरी दुनिया के ज्योतिष पंडित, एस्ट्रोलॉजर, बल्कि साइंटिस्ट भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसी दिन भाद्रपद पूर्णिमा भी पड़ रही है। हिंदू धर्म में एक वर्ष में 12 पूर्णिमा तिथि पड़ती है, लेकिन भाद्रपद पूर्णिमा तिथि का इन सब में सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व माना जाता है, क्योंकि इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया से एक व्यक्ति को साक्षात भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान एक साथ प्राप्त होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार 18 सितंबर को लगने वाले महाचंद्र ग्रहण और भाद्रपद पूर्णिमा तिथि के दिन कुल 28 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें महालक्ष्मी योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, बृहस्पति योग और ग्रह योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। यानी कि दोस्तों, ये एक ऐसा दिन होगा जिस दिन की गई पूजा साधना उपाय खाली जा ही नहीं सकता। और ऐसे शुभ चंद्र ग्रहण और भाद्रपद पूर्णिमा तिथि का समय पूरे 144 वर्षों बाद आया है। और इस दिन अगर आप ज्योतिष शास्त्र तंत्र शास्त्र के अनुसार चुपचाप एक रुपए के सिक्के का उपाय विधि विधान से उस तरीके से कर लेते हैं जैसा आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो एक ही दिन के उपाय से न केवल आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि सिक्के का उपाय इस चंद्र ग्रहण और भाद्रपद पूर्णिमा तिथि के दिन करने के बाद आपको भगवान विष्णु जी का वह आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। करियर कारोबार में आपको सफलता देखने को मिलेगी। कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में आपको जीत हासिल होगी। आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपके राहु केतु की दशा अच्छी हो जाएगी, क्योंकि एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य के राहु केतु का जो नियंत्रण होता है वह भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है।
दूसरी तरफ एक रुपए के सिक्के का उपाय इस दिन करने के बाद माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपके घर की अलमारी, आपके घर की तिजोरी हमेशा नोटों की गड्डियों से भरी रहेगी। आपके घर पर कभी भी धन की कमी नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों भाद्रपद पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं और यह भाद्रपद पूर्णिमा चंद्र ग्रहण के साथ मिलकर के लग रही है। यानी कि दोस्तों इस दिन की गई पूजा से आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। दोस्तों 18 सितंबर को चंद्र ग्रहण सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट पर शुरू होगा और इसका समापन दस बजकर सत्रह मिनट पर होगा। यह चंद्र ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा और जब भी चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं देता है तो इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, चंद्र ग्रहण जितनी देर लगा रहता है उतनी देर जितनी भी देवी शक्तियां होती हैं वह जागृत अवस्था में होती हैं। इसीलिए दोस्तों साल भर जितने भी तांत्रिक होते हैं वह इस समय का इंतजार करते हैं, क्योंकि इस दौरान की गई पूजा साधना क्रिया कभी भी खाली नहीं जाती है। और दोस्तों अगर आप भी इस चंद्र ग्रहण के दिन सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट के बीच में एक रुपए के सिक्के को उस जगह चुपचाप रख लेंगे तो जरूर ही आपकी जो मनोकामना होगी वह पूरी हो जाएगी और आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद वरदान एक साथ प्राप्त हो जाएगा। आप बार बार सोच रहे होंगे कि एक रुपए के सिक्के का उपाय करके आपको भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो एक रुपए का सिक्का होता है वह स्टेनलेस स्टील का बना होता है। जो स्टेनलेस स्टील होती है वह बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह का कारक होती है। बृहस्पति ग्रह जो होता है वह एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य नवग्रह राहु केतु से जुड़ा हुआ होता है। जिस व्यक्ति का भी बृहस्पति ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति भाग्यवान बन जाता है। उस व्यक्ति को हमेशा अपने जीवन में सफलता प्राप्त होती है और बृहस्पति ग्रह का नियंत्रण भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। दूसरी तरफ जो शुक्र ग्रह होता है वह एक व्यक्ति के जीवन के धन और संपदा से जुड़ा होता है। अगर किसी व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देना शुरू कर देता है तो वह व्यक्ति अपने जीवन में धन संबंधित जो भी निर्णय लेता है उस निर्णय से उसको फायदा पहुंचता है। उस व्यक्ति के जीवन में कभी भी उसको धन की कमी नहीं होती है। उस व्यक्ति के जीवन में अपरंपार धन की वर्षा होती है। और जो शुक्र ग्रह का नियंत्रण होता है वह माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। तो सिर्फ आपको इस चंद्र ग्रहण और भाद्रपद पूर्णिमा तिथि के दिन ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार एक रुपए के सिक्के का उपाय विधि विधान से करना होगा।
और एक ही दिन के उपाय से आप खुद देखेंगे कैसे आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद वरदान एक साथ प्राप्त हो जाएगा। इसीलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आप भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त हैं तो तुरंत इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस चंद्र ग्रहण और भाद्रपद पूर्णिमा तिथि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट की रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे हाथ जोड़कर के निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, आपका बृहस्पति ग्रह मजबूत हो जाए, तो हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं। एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य, नवग्रह राहु केतु का जो नियंत्रण होता है वह भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। तो बस आपको यह करना है कि इस चंद्र ग्रहण वाले दिन सुबह के वक्त अच्छी तरीके से नहा लेना है और सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट के बीच में आपको एक हल्दी का डिब्बा लेना है जो पहले कभी इस्तेमाल ना हुआ हो, क्योंकि जो हल्दी होती वह शुभ गुण का प्रतीक होती है। हल्दी का इस्तेमाल अगर भगवान विष्णु जी की पूजा में किया जाए तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। अब आपको एक रुपए का सिक्का लेना है और आपको अपने घर के पूजा घर पर जाना है, जहां पर भी भगवान विष्णु जी की कला चित्र या प्रतिमा रखी हो। सबसे पहले पूजा घर पर आपको घी का दीपक जला देना है और हल्दी के डिब्बे को और एक रुपए के सिक्के को अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप आपको ग्यारह बार करना है। भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी की पूजा में जब भी ग्यारह की संख्या में मंत्रों का जाप किया जाता है वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। बीज मंत्र कहीं पर लिख लीजिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इतना करने के बाद आपको एक रुपए के सिक्के को हल्दी के डिब्बे में डाल देना है। अभी इस डिब्बे को आपको अपने उस कमरे में रखना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। इतना उपाय अगर आपने इस चंद्र ग्रहण वाले दिन सही मुहूर्त पर कर लिया तो भगवान विष्णु जी की कृपा से आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। करियर कारोबार में आपको उन्नति देखने को मिलेगी। कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में आपको जीत हासिल होगी। आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको उन्नति देखने को मिलेगी, सफलता देखने को मिलेगी और आने वाले समय में आपको कामयाब होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक पाएगी।
अगला उपाय है घर की बरकत का महा उपाय। दोस्तों, मान लीजिए आपके घर पर रोज लड़ाई झगड़ा होता है, आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो समझ जाइए आपके घर पर किसी नकारात्मक शक्ति का वास है। तो बस एक काम कीजिएगा, इस चंद्र ग्रहण वाले दिन सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट के बीच में आपको एक सफेद कपड़ा लेना है और इस कपड़े पर आपको एक मुट्ठी लौंग डालना है और उसके ऊपर एक रुपए का सिक्का रख देना है। इस कपड़े की पोटली बना लेनी है और इसको अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर टांग देना है। चंद्र ग्रहण के अगले दिन इसी कपड़े की पोटली को आपको ले जाकर के किसी भी मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुक को दान कर देना है। आपके घर पर किसी ने काला जादू करवाया होगा, आपके घर पर कोई नकारात्मक शक्ति का वास होगा या आपके घर पर कोई भी परेशानी होगी, वह यह सारी दिक्कतें, परेशानी ये पोटली अपने साथ ले जाएगी। इस उपाय को करने के बाद आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। जिस घर में भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर में देवी देवताओं का आशीर्वाद बना रहता है, उस घर की बरकत होती है, उस घर की उन्नति होती है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगला उपाय शुक्र ग्रह का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप यह बात नहीं जानते तो आपकी जानकारी के लिए बताते हैं, जो शुक्र ग्रह होता है वह एक व्यक्ति के जीवन के धन और संपदा से जुड़ा होता है। अगर किसी व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देना शुरू कर दे तो वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है। और शुक्र ग्रह का जो नियंत्रण होता है वह माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में जो धन है उसमें वृद्धि हो, आपके घर पर कभी भी धन की कमी ना हो, आपके घर पर हमेशा माता लक्ष्मी जी की कृपा और आशीर्वाद बना रहे, तो बस एक छोटा सा काम और उपाय आपको इस चंद्र ग्रहण वाले दिन करना होगा। 18 सितंबर को सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट के बीच में आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपको अपने घर के पूजा घर पर जाना है, जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हो। आपको लाल कपड़ा बिछाना है। लाल कपड़े पर आपको एक मुट्ठी धनिया और एक चांदी का सिक्का रखना है, जिसमें माता लक्ष्मी जी की कला चित्र बनी हो। उसके बाद इस कपड़े की आपको पोटली बना लेनी है। पोटली को हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। अब इस पोटली को आपको तुरंत ले जाना है, अपनी अलमारी में, तिजोरी में, दक्षिण दिशा में रख देना है। सिर्फ इतना उपाय आपको इस चंद्र ग्रहण के अंतराल के समय में करना होगा।
और यह पोटली अभिमंत्रित हो जाएगी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद की तरह आपके लिए काम करेगी और एक चुंबक बन जाएगी, जिसके बाद आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में अनेक प्रकार से आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति होना शुरू हो जाएगी। इस उपाय के बारे में हमने आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताया है। इस उपाय को कई करोड़पति व्यक्ति लोग करते हैं, तो आप भी इस उपाय को जरूर कीजिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए।